बहुत ही ज्यादा वाइड लेपल्स मेका का लेकिन सोचो अगर मैठमेटिक की कुछ इंपॉर्टन कोशन जो है वह मालूम होजए वह हमें पता अच लग जएंगी क्योंकों से इंपॉर्टन कोशन है जो maximum time repeat होके आते हैं और इस वाद ही उनके आने की possibility बहुत ज़्यादा है तो फिर आप कितने खुश होगे तो फिर खुश हो चाहिए क्योंकि आज की इस वीडियो में हम इसी के बारे में बात करने वाले हैं जेके बहुत क्लास्टे मैंथमेटिक्स के जो important question है, important exercise है, important theorems है, उनके उपर आधम बात करने वाले हैं ये part 1 ने वीडियो होगा, इसमें हम mathematics के फॉस्ट से लेके 7 तक chapter जो है वो cover करेंगे अगर इस पे retention अच्छा मिला, आपने इस वीडियो को प्यादिया तो इस पे जो है, part 2 भी बढ़ेगा, जिसमें हम एक 15 तक के चैप्टर की important portion जो है, वो discuss करेंगे अगर आपको वो वीडियो भी चाहिए तो मेरे को comment box में बता देना भई, तो आज की बढ़ात इस वीडियो में हम बात करेंगे, फर्स्ट से लेके 7 तक जो chapter है, वो में कौन कौन से ऐसे portion हैं, जो maximum time कूशित रते हैं, तो बिना time waste की हम start करते हैं, अपना आपका topic, Hello and welcome back to the unique channel combined education, मेरा नाम है जर्वाजदन और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, class 10 mathematics के कुछ important questions के बारे में, तो अपनी mathematics की book है या जो वी अपने help book लिए है, उसको आप बहार निकार सकते हैं, उन पे tick जो है वो लगा सकते हैं, तो सबसे पहले chapter number 1 की अगनम बात करें, जिसका नाम है rear numbers, तो उसमें आएगा भाई आपको exercise 1.1 जो है, उसमें question number 1, उसके सभी parts, question number 1 के सभी parts, उसके बाद question number 5 को आप एक बाद द्यान से देख लेगा, exercise 1.2 में question number 1, question number 4 और question number 5 को द्यान से practice करके चले जाना maximum time question repeat होता है वही, उसके बाद question exercise 1.3 में question number 1 और question number 2 जो है, वो द्यान से देखके चले जाना, उसकी explanation और उसकी जितने भी formula हैं, वो देखके चले जाना, उसके बाद chapter number 2 exercise 2.1 यहाँ पे आपको कुछने ही करना, exercise 2.2 जो है, वहाँ पे question number 1 और question number 2 जो है, वो करने पड़ेगे आपको, और exercise 2.3 जो है, वहाँ पे question number 1 और question number 3 जो है, यह आपको करना पड़ेगा, चैप्टर नमबर सों करना आप है, पोलिनोमियल, पोलिनोमियल, तो यहाँ आपने बात की, रियर नमबर सो पोलिनोमियल की, आप इस चीज का screenshot भी यह सकते हैं, जा इसको आपके अपनी बुक पे टिक भी लगा सकती है, यहाँ में screenshot टेने का option भी आपको दे देता हूँ, च 3.2 में आपको Q2 और Q3 जो है, उसको करना पड़ेगा, एक्सा एकसाइग 3.3 में Q1 का आपको करना पड़ेगा और Q2 के Part no.1, Part no. B, Part no. E, Part no. F जो हैं वो आपको करना पड़ाँ इन प्रियाने इन पार्ट को द्यान से देख लेना Q2 के A, B, E, F उसके बाद अगर हम बात करें exercise 33.4 की तो Q1 को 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 के A, B, C पार्ट Q1 पूरा और Q2 के A, B, C पार्ट इसको द्यान से देख लेना उसके बाद 3.5 की बात करें तो question number 1, 2, 3 ये पूरे पूरे करने पड़ेंगे आपको और question number 4 जो है उसका B part और E part द्यान से देख लेना उसके बाद exercise 3.6 है वहाँ पे question number 1 ही जो है वो एक main करने वाला है तो ये होगी आपका third chapter अलग हम बात करें chapter number 4 की तो exercise 4.1 में आप question number 1 करने पूरा और question number 2 में A part, B part और C part द्यान से कर लेना 4.2 में question number 1 है 3, 4 और 5 ये question आपको द्यान से कर लेना exercise 4.3 में question number 1 के सारे parts और parts आप देख लेना completing square में इन question है और question number 6 से 7, 8 और 9 ये question जो है उनको द्यान से देख लेना जानि question number 1 के सभी part और question number 6 से 7, 8 और 11 उसके साफ में उसके बाद exercise 4.4 में जिर्म question number 2 यहाँ 6, 7, 8 और 11 है वही द्यान से देख लेना तो ये होगी chapter number 3 और chapter number 4 इनके भी आप screenshot जो हो ले सकते हैं चलिए chapter number 3 और chapter number 4 के बाद अब हम बात करेंगे chapter number 5 और chapter number 6 की तो chapter number 5 में exercise 5.1 में question number 4 question number 3 को द्यान से देख लेना maximum time इनके question repeat होते हैं उसके बाद exercise 5.2 में question number 6 से 7, 8, 9, 10 और 11 इन questions को द्यान से देख लेना उसके आवाद इसी exercise में 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18 इन में से आपको एक ना एक question 100% है जो आएगा ही आएगा short answer भी short answer भी उसके बाद exercise 5.3 में question number 1, 3, 4, 7, 8 और इसी exercise में 12, 13, 14 तो यह हैं कुछ question जो फिस्ते chapter से important है जो maximum time repeat होके आते हैं exercise 5.1 की बाद की 5.2 की और 5.3 की अब बात करते है chapter number 6 की तो यहां में आपको चाल theorem है जो आपको करनी पड़ेगी basic proportionality theorem जिसको थेल्स theorem भी कहा जाते हैं और उसका inverse Pythagoras theorem LX inverse चाल theorem में होगी उसके बाद exercise 6.1 में आपको कुछनी करना 6.2 में आपको कुछनी करना 6.3 में question number 5, 6, 8 और 13 6.4 में 1, 2, 5, 6, 7 यह question है भाई उसके बाद 6.5 में question number 4, 5, 6, 7, 13, 15, or 16 तो यह question है जो chapter number 5 और chapter number 6 से repeat होके आती है chapter number 6 से भाई आपको long answer आएगा जिसमें एक आपको theorem आएगी एक theorem और उसके और में एक को एक question आएगा exercise का तो वो आपको अपने हिसाब से preparation कर देना इन ही questions की और इन theorem की अच्छे से अब बात करेंगे हम chapter number 6 की chapter number 6 की sorry बात हो गई अब बात करेंगे हम chapter number 7 chapter number 1 से लेके 6 तक हमने बात की अब हम बात करेंगे आज की इस वीडियो के last chapter में जो है chapter number 7 7 coordinate geometry यहां पर आपकी तीन exercise है 7 बात बात में आपको question number 1 3,4,7,8,9,10 यह question की number 1 यह बात व्याद रहना question की number के नाव की part 712 में आपको question बात 2,4,6,7,8,9,10 यह आपको करने बड़े तो एकसरसाई 713 में सिरफ question number 1 और question number 4 यह वो question है जो इस chapter से most important है और maximum time 3 जो होते हैं अप लगालो 95% जो है वो repeat यह question होती है तो इस question की आप detail में अच्छे से practice जो है वो कर सकते हैं तो दोस्तों इसी के साथ आपकी वीडियो हमारी होती है अगर आपको बात पूछ आईए तो मेरे को comment में जरूर बताना अगर आप आप आपकी वीडियो कैसी लगी यह भी जरूर बताना और अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को इत लाइक जरूर कर देना और चैनल पे पहरी बार आए हो तो चैनल को subscribe करके bell icon को जरूर क्लिक करना ताकि मेरी हर ने वीडियो को notification सबसे पहले आप तक comment सके तो दोस्तों आप के रहे thank you very much